दोस्तों, आज की वीडियो में आज हम सीखेंगे जैसे कि ration card जिसका अगर नहीं है तो ration card apply कैसे करें और अप्लाई करने के बाद कहाँ पे अप्लाई करें, कैसे डिपॉजिट फॉर्म होगा, बाकी सब जानकारी इसमें मैं आज आपको देने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहिए और चैनल को Subscribe कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ration card बनाने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट ज़रूरी होता है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ इनकम सर्टिफिकेट और आपका सेकंड में है कास्ट सर्टिफिकेट और फिर मूल निवास प्रमाण पत्र और फिर आधार कार्ड का फ़ोटो, यानी उसमें सब परिवार का दीजिएगा, आपके फैमिली मेम्बर जितने भी हैं सबका आधार कार्ड का एक्सरेस कॉपी दीजिएगा। फिर आपको देना होगा बैंक के अकाउंट का फ़ोटो कॉपी, परिवार में किसी का एक बैंक अकाउंट दे दीजिएगा चलेगा। और फिर बिजली बिल का कनेक्शन का यानी इलेक्ट्रिक बिल दे दीजिएगा। और फिर आप साथ में लेंगे गैस कनेक्शन का यानी आपका गैस का फ़ोटो, यानी जो आपका गैस का पासबुक मिला होगा उसी का फ़ोटो। और फिर आप दे देंगे परिवार के समस्त सदस्य का एक साथ फ़ोटो दीजिएगा, ठीक है, जिससे आपको एक साथ करके खिंचवाना पड़ेगा। और साथ ही उसमें इन्वॉल्व होना चाहिए आपका हाउस, यानी बैकग्राउंड में आपका हाउस होना चाहिए और सब मिलके फ़ोटो, फैमिली मेम्बर जितने हैं सब फ़ोटो उठना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अब हो गया आपका ये। और फिर मैं आपको सेकंड में दिखा देता हूँ फॉर्म, उसका ration card का फॉर्म ये देख लीजिए आप, यहाँ देख सकते होंगे ration card का फॉर्म मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए ration card का फॉर्म, इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप फूड ओडिशा डॉट इन और अपने अपने साइट में जाके, अपने स्टेट के साइट में जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। और डाउनलोड करने के बाद में इसको फिलअप करने के बाद में इतना डॉक्यूमेंट लेके जाने के बाद में आप जाएंगे किसी भी जनसेवा केंद्र या फिर ब्लॉक में डिपॉजिट कर देंगे तो आपका ration card apply हो जाएगा। और आप लोग ऑनलाइन स्टेटस भी उसका चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, और अगर अभी भी आपका कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए, अगर कुछ किसी के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा और वीडियो बनाऊंगा और आपको रिप्लाई पूरी देने की कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।